सिर्फ आजादी हमारा मकसद नहीं है आजादी का मतलब क्या है कि हकूमत अंग्रेजों के हाथों से निकल कर मुठी भर रईस और ताकतवर हिंदुस्तानी उगात लग जाए क्या यही आजादी है इस से आम इंसान की जिंदिगे में कोई फरक आएगा क्या मजदूर और किसा जहां मजब के नाम पर समाज में बटवारा न हो एक ऐसा वतन है जो इंसान का इंसान पर जुल्म बरदास्ट में करें लेकिन अगर हम इस मसले को लेकर राज से संगर्श नहीं करेंगे तो हिंदुस्तान का लेका अजाद मुल्क तो होगा लेकिन एक भष्ट, शोशक और स काम प्रदाइक समाज मन के रह जाएगा नया हो सुरज, नई हो राहें, देखे ये निगाएं, एक युग नया ना खाफ दिल में, ना मोरल पुलिसिंग, जैसे हम परिंदे आसमान आया तो हक से लो तुम, तुम्हारी है आजादी, पुझी गाद से आजादी, जादी गाद से आजादी, मनुआद से आजादी आजादी, रश्ट चार से आजादी, उखमरी से आजादी, उखलिसी से आजादी मेरी भी सुनो, ये डेमोकरेसी, जिसकी कादी है तुम्हें ऐसी तैसी, मैं देश द्रोही तेरी वतन परस्ती, दिवाइडेन रूल की कैसी देश भकी, तो हग से ले हम, हामारी है आजादी, रश्ट चार से आजादी, रश्ट चार से आजादी, उखमरी से आजादी, मुखलिसी से आजादी आजादी, जिने की तुम्हेन बस्ता रूल की आजादी, उखमरी से आजादी खमरी आजादी, रश्ट चार से आजादी, मुखलिसी से आजादी, मुखलिसी से आजादी, शोश्ट बाजादी हो लेकर रही ले, बाजादी हो कुछ भी कर लो, बाजादी है हक अमारी, बाजादी ने चान इसकारी, बाजादी, सच मुझ के तरह ले, बाजादी हो लो, बाजादी हो, बाजादी है हो झाल झाल